जिला कांगडा के पालंपूर में पिछले कुछ दिनों से कपिल शर्मा के आने की खबर फैली हुई थी लेकिन कपिल शर्मा कहां रुके हैं कहां नहीं पिछले कल इन सभी अठकलों पर विराम लग गया जब कपिल शर्मा अपने परिवार सहीद पालंपूर के सौरव वन विहार पहुंचे थे जहां उन्होंने पालंपूर के शहीद कैप्टन सौरव कालियाग वन विहार का देदार किया और कुछ फैंस से बार्शेत भी की जानकारी के मताबिक कपल शर्मा पालमपूर में हाल ही में बने डाक बंगलो में रुके हैं जिला कांगडा के पालमपूर में पिछले कुछ दिनों से कपल शर्मा के आने की खबर फैली हुई थी लेकिन कपल शर्मा कहां रुके हैं कहां नहीं पिछले कल इन सभी अठकलों पर विराम लग गया जब कपिल शर्मा अपने परिवार सहीद पालमपूर के सौरव वन विहार पहुंचे थे जहां उन्होंने पालमपूर के शहीद कैप्टन सौरव कालियाग वन विहार का देदार किया और कुछ फैंस से बार्शेद भी की पालमपूर से शालिका की रेपोट पिछले कुछ दिनों से कपिल शर्मा के आने की खबर फैली हुई थी लेकिन कपिल शर्मा कहां रुके हैं कहां नहीं पिछले कल इन सभी अटकलों पर विराम लग गया जब कपिल शर्मा अपने परिवार सहीद पालमपूर के सौरव वन विहार पहुंचे थे जिला कांगडा के पालंपूर में पिछले कुछ दिनों से कपिल शर्मा के आने की खबर फैली हुई थी लेकिन कपिल शर्मा कहां रुके हैं कहां नहीं पिछले कल इन सभी अठकलों पर विराम लग गया जब कपल शर्मा अपने परिवार सहीद पालंपूर के सौरव वन विहार पहुंचे थे जहां उन्होंने पालंपूर के शहीद कैप्टन सौरव कालियाग वन विहार का देदार किया और कुछ फैंस से बार्शेत भी की जानकारी के मताबिक कपल शर्मा पालंपूर में हाल ही में बने डाक बंगलो में रुखे लाइप टाइम्स टीवी के लिए पालंपूर से शालिका की रेपोट अब बने डाक बंगलो में रुखे लिए पालंपूर में बने रुखे लिए पालंपूर में रुखे लिए अधिशन्स की डेट्स चल्ड अनौंच होगी देख्टे रहे हैं लाइफटेम्स टीवी है माच्व का सबसी लोग प्रीय डिजिटल नियूस मीडिया चैनल